क्या आप सभी को भाई अपनी royal Enfield standard 350 2022 में जो है परचेस करनी चाहिए या फिर नहीं? इस वीडियो को देखने के बाद आपको इसके बारे में कंप्लीट नॉलेज हो जाने वाली है। सो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर से देख लेना। आज की इस वीडियो में आपको मैं standard 350 के बारे में डिटेल में बता दूंगा, बुलेट के बारे में, साथ में आपको बता दूंगा क्या आपको ये वाली बाइक जो परचेस करनी चाहिए या फिर नहीं। सबसे पहले स्पेसिफिकेशन से स्टार्ट करते हैं फ्रंट से। सो 19 इंच का टायर जो है इसमें हमको देखने को मिल जाता है फ्रंट एंड बैक दोनों में ही। ट्यूब टायर है यहाँ पे, इसमें हमको स्पोक रिम्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको अलॉयज़ का ऑप्शन मिलता है, अगर आप चाहो तो कंपनी से जेन्युइन एक्सेसरीज के तौर पे लगवा सकते हो। फ्रंट में जो हमको इसमें डिस्क मिलती है वो अपने रॉयल एनफील्ड की खुद की डिस्क होने वाली है गाइस यहाँ पे हमको। एंड ऊपर देखो टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाता है जो कि अपने 35 एम एम के इसमें हमको प्रोवाइड हो जाते हैं। उसके ऊपर बात करते हैं तो इधर गाइस अपना रहा इसमें हमको हेलोजन सेटअप मिल जाता है जो कि अपना क्रोम के आसपास से सराउंडेड है। इंडिकेटर्स भी अपने पूरे क्रोम में है जो कि हमको बल्ब में देखने को उसमें प्रोवाइड हो जाते हैं। यहाँ पे हमको एलईडी का ऑप्शन नहीं मिलता। Low beam and high beam दोनों ही गाइस हमको हमारी हेलोजन में देखने को मिल जाती है। ऊपर की साइड एक पार्किंग लाइट जो है वो हमको गाइस जो है प्रोवाइड हो जाती है। आप बाइक की पूरी लुक को चेकआउट जो है कर सकते हो। अब मैं आपको जो है गाइस इसके इंजन की स्पेसिफिकेशंस के बारे में बता दूंगा। सो, पहले आपको मैं ये बताना चाहता हूँ कि भाई अब जो रॉयल एनफील्ड का न्यू वेरिएंट 2022 का स्टैंडर्ड, सो ये काफ़ी रिफाइंड है पहले से अगर हम कंपेयर करते हैं तो। सो, इसमें सिर्फ हमको हमारा किक का ऑप्शन मिल जाता है एंड सेल्फ स्टार्ट नहीं मिलता। सो, इसमें हमको single cylinder four stroke air cooled engine जो है मिल जाता है जो कि हमारा थ्री फोर्टी सिक्स सी सी का होने वाला है and twenty eight newton metre of torque जो है ये वाली बाइक हमको प्रोवाइड कर देती है। इसमें हमको 5 स्पीड के साथ इसका गियर बॉक्स हमको देखने को मिल जाता है। बाकी आप लुक चेक कर सकते हो पूरी बाइक की, पूरा एग्जॉस्ट का इसमें हमको हमारा क्रोम में जो प्रोवाइड हो जाता है। काफ़ी बेहतरीन एंड काफ़ी शानदार लुक है अगर आप देखोगे तो। इधर हमको हमारे एक bullet 350 का यहाँ पे हमको बैच मिल जाता है जो कि काफ़ी ओल्ड स्कूल टाइप लुक में है। टैंक देखोगे, टैंक के अंदर का जो आप लाइन देख रहे हो यहाँ पे जो कि अपने यहाँ पे बनी हुई है वो सारी हमारी हैंड क्राफ्टेड है। सो ये एक रॉयल एनफील्ड का गाइज ये एक बहुत अच्छा फीचर है। सो स्टैंडर्ड में सिर्फ हमको हमारी पूरी लाइन जो यहाँ पे हैंड क्राफ्टेड मिलने वाली है। 13.5 लीटर का टैंक मिल जाता है। साथ में एक बहुत ही क्लासी सा, बहुत ही ओल्ड स्कूल टाइप लुक में रॉयल एनफील्ड का एक लोगो मिल जाता है जो कि अपना क्रोम में, क्रोम के एलिमेंट के अंदर यहाँ पे पार्ट किया हुआ है। सो ये काफ़ी बेहतरीन लग रहा है अगर आप देखोगे, काफ़ी अच्छा का डिज़ाइन है पूरी बाइक का। एंड क्लस्टर के बारे में बात कर लेते हैं। सो ये कैसे अपना काफ़ी कंफर्टेबल पोस्चर के हिसाब से डिज़ाइन किया गया है। बाकी इधर देखोगे इधर अपना हाई बीम लो बीम का स्विच है। नीचे हमको गाइस हमारा इंडिकेटर का बटन मिल जाएगा, नीचे हॉर्न का। एंड इधर हमको हमारे डिपर पास का स्विच जो है प्रोवाइड हो जाता है। उस साइड देखोगे तो सिर्फ हमारा आइडल स्टार्टर का बटन है, इसमें हमको हमारा इलेक्ट्रिक स्टार्टर का ऑप्शन नहीं मिलता। अगर आपको इलेक्ट्रिक स्टार्टर चाहिए तो उसके लिए आपको guys bullet three fifty Electra में स्विच करना पड़ेगा।
कंफर्ट के बारे में बात करें तो कंफर्टेबल गाइस मैं सीट कहूँगा इसकी इतनी ज़्यादा कंफर्टेबल हमको इसमें देखने को नहीं मिल जाती, थोड़ा बहुत कंफर्ट हमको मिल जाता है, कुशनिंग भी ठीक ठाक प्रोवाइड जो है कर दी जाती है। बाकी पिलियन पैसेंजर जो राइडर है दोनों के सीट्स रेट यहाँ पे ठीक ठाक कंफर्टेबल है, डिसेंट कंफर्टेबल है, मैं ज़्यादा नहीं बताऊँगा। सो मैं आपको सजेस्ट करूँगा अगर आप ये बाइक को ले रहे हो तो आप या फिर आफ्टर मार्केट सीट्स पे जो स्विच कर लेना अगर आपको एक्स्ट्रा कंफर्ट चाहिए तो। बाकी ये वाली सीट्स इतनी ज़्यादा कंफर्टेबल इसमें हमको प्रोवाइड नहीं की जाती। पीछे हमको एक ग्रैब हैंडल प्रोवाइड हो जाता है जो कि अपना पूरा ब्लैक में होने वाला है। एंड इधर भी हमें बुलेट 350 की बैचिंग देखने को मिलेगी। इंजन आप देख सकते हैं पूरा यहाँ पे इसमें हमको क्रोम में जो है प्रोवाइड कर दिया जाता है। बाकी पीछे से भी हमको इसमें 19 इंच का टायर जो बैक में मिल जाएगा। रॉयल एनफील्ड का लोगो काफ़ी ओल्ड स्कूल टाइप लुक में इसकी जो बैक की जो गाइस हमारी टेल लाइट है वो काफ़ी अच्छे डिज़ाइन में यहाँ पे रखी हुई है। एंड पीछे टायर देखो 19 इंच का होने वाला है। एंड पीछे का जो सस्पेंशन है गाइस वो हमारा ट्विन शॉक एब्जॉर्बर होने वाला है, जिसका गाइस हमारा एटी एम एम का ट्रेवल होने वाला है। सो काफ़ी अच्छा सस्पेंशन है अगर आप देखोगे बैक का भी। फ्रंट में हमको इसमें ड्रम ब्रेक देखने को मिलेगी एंड जो फ्रंट में अगर डिस्क ब्रेक है एंड बैक में ड्रम ब्रेक है। सो ड्यूअल चैनल ए बी सी में हमको देखने को नहीं मिलता था। बाकी अच्छी खासी बाइक है, फीचर्स नहीं मिलते इस बाइक में इतने ज़्यादा। ये बाइक के जितना भी प्राइस है तो सारा का सारा इसकी डिज़ाइन एंड जो इसका जो चलाने का मज़ा है यार, ये सारा प्राइसिंग सिर्फ उसके लिए है। बाकी फ्रंट की जो डिस्क है वो टू एटी एम एम के हमारे होने वाली है। mileage के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे थर्टी फाइव के अराउंड सिटी में mileage मिल जाता है। हाईवे में बाकी आपको थर्टी एट फोर्टी के अराउंड इतने के अप्रॉक्स mileage जो है हमको हाईवे में मिल जाता है। एंड अच्छे खासे गाइस डिज़ाइन के साथ ये बाइक मिल जाती है। वन थर्टी फाइव एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस इसमें हमको देखने को मिल जाती है। एट हंड्रेड एम एम की सीट हाइट इसमें हमको देखने को मिलेगी। बाकी इस बाइक का वेट है जो गाइस वो है अपना वन नाइन्टी वन के जीज़ का। जो इसका बॉडी का डिज़ाइन है गाइस वो हमारा यहाँ पे क्रूजर टाइप में रखा हुआ है। सो अच्छा खासा डिज़ाइन मिल जाता है यहाँ पे हमको। एंड बात करते हैं कलर ऑप्शन की तो गाइस ये सिर्फ ओनली कलर हमको ऑप्शन जो है कलर ऑप्शन इस वाले बाइक में देखने को मिलेगा। अगर आपको कोई और कलर लेना है तो आपको उसके लिए भी इलेक्ट्रा पे स्विच करना पड़ेगा। इलेक्ट्रा में गाइस आपको हमारा स्टार्टर मिल जाता है, electric starter and three colour option उसमें देखने को मिल जाते हैं। इस वाले में एक सिंगल कलर ऑप्शन ही हमको देखने को मिल जाता है। तो यार अब बात करते हैं किसके लिए ये वाली बाइक जो ज़्यादा अच्छी है, किसके लिए बाइक जो है परचेज करनी चाहिए, किस कस्टमर को ये वाली बाइक की तरफ जाना चाहिए। तो ये बाइक गाइस मैं आपको सजेस्ट तभी करता हूँ अगर आपको एक रॉयल एनफील्ड का थंब चाहिए। सो इस बाइक में हमको फीचर्स इतने ज़्यादा नहीं देखने को मिलते हैं एज़ कंपेयर अगर हम रॉयल एनफील्ड के अदर बाइक से कंपेयर करें, जैसे अपना क्लासिक हो गया, मीटियोर हो गई। सो इस बाइक में हमको सिर्फ चलाने का मज़ा आने वाला है। एंड ये बाइक में वाइब्रेशन भी है गाइस थोड़ी बहुत। रिफाइनमेंट इंजन की B S three and B S four वाले कंपाइल से ज़्यादा यहाँ पे हमको मिल जाती है बी एस सिक्स वाले में, लेकिन वाइब्रेशन इसमें गाइस अभी भी हमको देखने को मिल जाती है। सो ये मैं कहूँगा आपको ये वाली बाइक उन्हीं को परचेज करनी चाहिए जिसको बाइक रॉयल एनफील्ड का थंब चाहिए या ओल्ड स्कूल टाइप बाइक की तरफ जाना चाहिए। बाकी बाइक में कोई ऐसी दिक्कत नहीं है, आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है अगर आप रॉयल एनफील्ड का खुद के काफ़ी बेहतरीन प्रोडक्ट जो है यहाँ पे आप चलाने लगे हो, स्टैंडर्ड जो हमारी है। एंड भाई जिन लोगों को अपना थोड़ा यहाँ पे मॉडर्न टाइप बाइक चाहिए जिसमें ज़्यादा फीचर्स हो, रिफाइंड इंजन हो, काफ़ी ज़्यादा वाइब्रेशन ना हो, उनके लिए मैं सजेस्ट करूँगा आप स्टैंडर्ड बाइक मत परचेस करो। साफ सीधा भाई आपको मैं बता रहा हूँ, आप स्टैंडर्ड फिर मत लेना, आप फिर क्लासिक की तरफ जा सकते हो।
जिनको एक थंब चाहिए सिर्फ उन्हीं के लिए गाइस मैं स्टैंडर्ड को यहाँ पे सजेस्ट करता हूँ। एक old school type look bike चाहिए उसके लिए स्टैंडर्ड को मैं भाई यहाँ पे जो है आप लोगों को सजेस्ट करता हूँ। बाइक में ऐसी कोई परेशानी नहीं, काफ़ी अच्छी बाइक है। बस यहाँ पे भाई थोड़ी फीचर्स वगैरह इन सब में ये बाइक जो है लैक करती है। बाकी बात करते हैं प्राइसिंग के बारे में। भाई एक्स शोरूम है इस बाइक का अपना one lakh forty five thousand के अप्रॉक्स, ऑन रोड है अपना one lakh seventy three thousand के अप्रॉक्स आप लेकर चलो। एंड गाइस मैं आया हूँ Dua auto india पे, जितनी भी हमारे शोरूम की डिटेल्स है वो सारी आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड हो जाएंगी, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो। बाकी अगर आपको किसी और बाइक का रिव्यू देखना है मुझे कमेंट्स में ज़रूर से पिन डाउन कर देना, आपके लिए मैं लेकर आऊँगा उस बाइक का रिव्यू बहुत जल्द। एंड आपको एक और भाई मैं नोट बताना चाहता हूँ कि अब भाई हम बहुत जल्द एक नई नई चीज़ हमारे चैनल पर जो स्टार्ट करने वाले हैं, सो उसके लिए यार चैनल पे बने रहना, सब्सक्राइब कर देना नए हो भाई चैनल पे, जो कि हमारे व्यूअर्स अगर पहले से है तो उनको तो भाई हमारा पता ही कंटेंट के बारे में। सो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर देना भाई, भूलना मत। शेयर कर देना इस वाली वीडियो को, जो भी अपने रॉयल एनफील्ड के लवर्स है, स्टैंडर्ड लवर्स है, बुलेट लवर्स है, उनके साथ ये जरूर से शेयर कर देना। बाकी आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हो आपको कैसी लगी हमारी आज की वीडियो। मिलते हैं सबसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले bye. Thanks for watching our today's video and thanks for tuning in. Bye bye.